सर ये क्या किया पावेल साहब ने? ठंडा ठंडा पानी डाल दिया है।
आ, ना ना ना, ठंडा पानी क्यों, ऐसा क्यों कह रही हैं आप?
नहीं मतलब ब्याज दरें तो वैसे ही बढ़ाई जैसे हमें एक्सपेक्टेशन थी, लेकिन टर्मिनल
पावेल साहब ने वो सब कुछ कहा जितना खराब वो कह सकते थे।
<laughs>
आपने ठंडा पानी बहुत मतलब पावेल साहब के प्रति मतलब कोमलता दिखाते हुए इन शब्दों का इस्तेमाल किया, मतलब जितना गंदा बोल सकते थे कल पावेल साहब ने बोला।
अच्छा। एग्जैक्टली।
अच्छा पहले समझा दूं किया क्या है।
हम्म।
आधा परसेंट ब्याज दरें बढ़ाई है, बिल्कुल ठीक उसी तरह से जैसा अनुमान था। इस बार की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसी ने कुछ उनसे खराब सवाल भी नहीं पूछा, क्योंकि पिछली बार पूछा तो बड़े भड़क गए थे वो, है ना, तो सबको समझ में आ गया कि इनको भड़का के फायदा नहीं है, लेकिन उसके बावजूद पावेल साहब वो सब कुछ बोल गए जो आप, हम, अमेरिका के बाजार, अमेरिका की इकोनॉमी वाले सारे लोग सुनना नहीं चाहते।
बहुत, हाँ। कुछ पूछना ही नहीं है।
क्या क्या खराब बोला सुन लीजिए। उनका ये कहना है कोर Inflation अभी भी हमें कंफर्टेबल नहीं है, ये काबू में आ गया है पहला, और दूसरा वापस से बढ़ सकता है, अभी भी बढ़ने की रिस्क है। यानी कि जो हम इतना डांस कर रहे थे कि 7.1 पर ये आ गया अमेरिका का वो सीपीआई और कोर Inflation 0.1 आया है, ये तो बहुत अच्छी बात है। तो पावेल साहब को ऐसी कोई उसमें अच्छा दिख नहीं रहा, पहली चीज। दूसरी चीज, नवंबर में जो उनकी पॉलिसी का स्टैंड था कि हम सावधान हैं, अभी भी हॉकिश हैं, उसमें कोई बदलाव उन्होंने नहीं किया।
बदलाव नहीं।
जो नवंबर की लैंग्वेज है वही अभी की लैंग्वेज है। तो नवंबर के बाद भले कच्चा तेल कितना भी गिरा हो, करेक्ट, उनको ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, भले कमोडिटीज के दाम कितने ही गिरे हो उनको फर्क नहीं पड़ता। तो मतलब कोई भी कमोडिटीज जितनी गिरी कुछ भी हुई है तो उनको फर्क नहीं पड़ता। उनको लगता है कि एनर्जी प्राइसेस को लेकर, घर के दामों को लेकर, उससे जुड़ा हुआ जो उनका कोर Inflation अमेरिका का है वो अभी भी रहेगा, तो उसको लेकर अभी भी आशंकित है। तीसरी बात जो इंपॉर्टेंट है, आगे क्या।
एग्जैक्टली।
तो एक चीज उन्होंने बेहद साफ कर दी कि 2023 में तो भूल जाओ कि आपकी ब्याज दरें घटेगी, बिल्कुल भूल जाओ, मतलब दिमाग में मत लाना, 2024 में सोचूंगा।
मैं सोचूंगा।
हाँ, और ये सिर्फ वो नहीं कह रहे हैं, सारे लोग कह रहे हैं उनकी फेड की मीटिंग वाले।
पूरे एफएमसी।
क्या हुआ, पहले उन्होंने कहा था कि सवा चार साढ़े चार परसेंट के आसपास आकर हमारी ब्याज दरों की बढ़ोतरी खत्म हो जाएगी, ये बाजार मानकर चल रहा था, राइट।
करेक्ट।
सो अब साढ़े कल की आधा परसेंट की बढ़ोतरी के बाद अब आप साढ़े चार परसेंट पर पहुंच गए। अब टर्मिनल रेट, टर्मिनल रेट का मतलब ये होता है कि जहां पर जाकर ब्याज दरें बढ़ाना रोक देंगे, उसको टर्मिनल वो कहते हैं ना, बस टर्मिनल, जहां बस आके रुक गई वही टर्मिनल ना, फाइनल स्टॉप।
हाँ, फाइनल स्टॉप।
तो ये टर्मिनल रेट, टर्मिनल रेट का मतलब ये कि जहां ब्याज दरें बढ़ना रुकेंगी। अब उसका अनुमान बढ़ाकर पांच दशमलव एक प्रतिशत कर दिया, यानी वो भी बढ़ा दिया, यानी कि यहां से अभी भी साठ बेसिस पॉइंट पॉइंट सिक्स परसेंट की गुंजाइश है, करेक्ट। और उसमें भी देखिए मजे की बात, कई सारे उनमें से ये बोल रहे हैं जरूरी नहीं कि फाइव पॉइंट वन परसेंट ही हो, उनके जो नीचे के चेले हैं जो मीटिंग में साथ में बैठते हैं चाय समोसे के लिए, तो वो बोले अभी भी उससे भी ज्यादा हो सकता है।
तो मतलब मतलब और कुछ बचा है जो आप नहीं बोल सकते, मतलब जो दिल में रह गया एक ही साथ बोल देते।
छड़ी लेके बैठे थे बिल्कुल।
हाँ आ, इसका मतलब एक क्लियर कट है, फरवरी में ब्याज दरें बढ़ने वाली।
बिल्कुल।
हालांकि उन्होंने कहा डेटा तो हम देखेंगे लेकिन बढ़ाएंगे पक्का, एक तरह से उन्होंने साफ साफ कह दिया अगली पॉलिसी जो फरवरी में आएगी उसमें ब्याज दरें बढ़नी ही बढ़नी है।
हम्म।
<coughs> देखो, कोई भी सेंट्रल बैंक तीन काम करता है, एक तो ब्याज दरों का डिसीजन, दूसरा Inflation पर भाषण जो उन्होंने खराब दिया, ब्याज दरें बढ़ा दी आगे और बढ़ाएंगे, तीसरा काम होता है उनका ग्रोथ का।
हम्म। करेक्ट। हम्म। करेक्ट। हाँ।
तो जीडीपी ग्रोथ का अनुमान उनका पहला था एक दशमलव दो प्रतिशत अगले साल के लिए, दो हज़ार तेईस के लिए है, अगले साल के लिए कितना, एक दशमलव दो प्रतिशत।
हम्म।
कब दिया था ये?
वन पॉइंट
सितंबर में, अभी जो दो महीने पहले गया सितंबर, कल कितना दिया?
लेटेस्ट। हम्म।
आधा परसेंट, मतलब वो भी घटा दिया। अब बोलो इससे ज्यादा क्या पावेल साहब कर सकते हैं? मतलब जितना खराब बोल सकते सब बोला उन्होंने, कोई चीज नहीं छोड़ी, कोई चीज नहीं छोड़ी कि मतलब जो खराब उनको बोलना चाहिए जो नहीं बोला हो।
बिल्कुल सुपर।
अब खाली एक ही चीज नहीं बोली कि अमेरिका की इकोनॉमी खड्डे में जा रही है, ये नहीं बोला, बाकी सब बोल दिया इनडायरेक्टली, तो वो भी बोला।
बस अब इसके बाद ये बोलना लिखा है क्या?
हाँ, जरूरत नहीं थी शायद, उनको लगा कि इतने तो हम भी समझदार हैं।
<laughs> हाँ,
तो फेड की मीटिंग से कुछ भी अच्छा नहीं आया है।
तो सैड न्यू ईयर की तैयारी करवा रहे हैं अमेरिका की।
हाँ, वो तो अब मतलब आ, कहीं ऐसा कोई मुझे एक भी चीज अच्छी नहीं दिखी जिससे मुझे आ, मैं कहूँ कि वेरी गुड पावेल साहब, nice, you done a good job.
हम्म। करेक्ट। ठीक है।
हो सकता है वो हमें आईना दिखाने की कोशिश कर रहे हो, उन्हें ज़्यादा समझ में आती है अमेरिका की।
हम्म। सही बात।
हम वो सही कह रहे गलत कह रहे हम उसमें नहीं जा रहे हैं, हम ये मान के चल रहे हैं कि वो सही कह रहे हैं, हमें मानने का कोई कारण नहीं कि ना मानने की गलत, लेकिन कुल मिलाकर वो अभी भी सावधानी वाले मूड में है, सतर्कता वाले मूड में है, कहीं कोई पॉजिटिव नहीं है।
हम्म।
और दूसरी एक और बात, हाँ, कि भाई ये महंगाई वाला जो दुश्मन है इसको तो मार पीट कर हम दो परसेंट पे लाएंगे, ये सात परसेंट हमारा अभी भी नहीं चलेगा।
हम्म। हम्म। मतलब ये पूरा स्ट्रिक्ट वार्डन वाले उसमें है, मोड में।
हाँ, तो अगर आप और हम नौ परसेंट से सात परसेंट आने पर बड़ा डांस करें, ओ हो हो वेरी गुड, महंगाई दर घट रही है, तो दो ही घटे हैं, पांच घटना बाकी है अभी भी।
हम्म। करेक्ट।
तो इसलिए आ, अमेरिका की समस्याएं दो हज़ार तेईस में कम होने वाली दिखती नहीं है।
हम्म।
पूरा सार जो है, निचोड़ जो है, अगर आपने देर रात तक जाग कर Fed Chairman साहब को नहीं सुना, आंखें नहीं सुझाई, और अगर जागे तो भी आप अर्जेंटीना सॉरी फ्रांस और मोरक्को के लिए जागे, तो लब्बो लुबाब ये है कि Fed Chairman Powell साहब ने कुछ भी अच्छा नहीं कहा।
हम्म।